दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे गार्डन में। मैं हूं सोहन और आप देख रहे हैं Patwa Gardening. दोस्तों बारिश का सीजन चालू हो गया है और इस बारिश के मौसम में हम अपने अडेनियम के पौधों को कैसे बचाएं और उनको कैसे केयर करें, ये आज इस विषय पर हम बात करेंगे। दोस्तों मेरे यहाँ बारिश शुरू हो चुकी है और लगभग पंद्रह दिन से बारिश एक दिन दो दिन रुक करके होती रहती है। दोस्तों इस बारिश के मौसम में आपको सबसे पहला ये काम करना है कि आपके जो गमले थोड़े से खाली रहते हैं, यानी कि उसमें पानी डालने के लिए हम लोग जो जगह बचाते हैं तो वो उसे आप भर देना है, पूरा फिल कर देना है मिट्टी से या रेत से। अगर आप मिट्टी से भर रहे हैं तो उसमें रेत ज़रूर मिला लीजिए। कहने का मतलब बिल्कुल वेल ड्रेन सॉइल होना चाहिए और पानी बिल्कुल भी ना रुके। इस समय कोई भी पौधे की प्रूनिंग बिल्कुल ना करें। आप अगर पौधे की प्रूनिंग करेंगे तो उसमें फंगस लगने का खतरा रहेगा, पानी पड़ेगा और फंगस लगेगी। इसलिए ब्रांच अगर बड़ी भी हो गई हैं तो भी उन्हें रहने दें, पर इनकी पत्तियों को ज़रूर काट दें, लेकिन मौसम देख करके। अगर बारिश नहीं हो रही है और शुष्क मौसम है तभी आप इनकी पत्तियों को काटें। अगर बारिश हो रही है तो उस समय इनकी पत्तियों को बिल्कुल ना काटें, क्योंकि ये पत्तियों में पानी भर जाता है, इसलिए इन्हें काटना बहुत ज़रूरी है। ऊपर की कुछ पत्तियां रहने दें, बाकी ये सभी पत्तियां हटा दें। इस तरह से सभी पत्तियां कैंची से काटें, तोड़ें ना, तोड़ना नहीं चाहिए इनको, क्योंकि इनमें पानी रुक जाता है और ये ऊपर से ही गलने लगती हैं और ये सारे पौधे को गला देती है। आराम से धीरे धीरे काटें देख करके। और इन गमलों के ड्रेनेज होल को ज़रूर चेक कर लें। अगर पानी रुक रहा है तो उसे बराबर देख लें और उसको बराबर कर दें अच्छे से। और पानी रुकता है गमले में तो उसे आड़ा भी रख सकते हैं आप, लेकिन इन पौधों की पत्तियों को ज़मीन से टच नहीं करना चाहिए, ज़मीन से ऊपर रखें। अगर आपके पास में पर्याप्त जगह है तो इन्हें शेडी एरिया में भी रख सकते हैं। ऐसी जगह में रखें जहां पर रोशनी आती हो या सूर्य का प्रकाश ज़रूर आता हो। कम से कम तीन से चार घंटे की सनलाइट मिलना इन्हें बहुत ही ज़रूरी है। पर खुली जगह में रखें जहां से हवा आर पार जाती हो और पानी का ध्यान रखें, इसमें बारिश का पानी ज़रूर डाल दीजिए। मैं तो इन्हें खुले में ही रखता हूं और मैंने इनकी ripotting कैसे की है इसका वीडियो भी मैंने बनाया है, उसका मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। अगर आपने नहीं देख पाया है तो उसे आप देख सकते हैं। और दोस्तों इस समय इन पौधों को कोई भी खाद नहीं देना चाहिए, क्योंकि इन्हें सारी जो है न्यूट्रिशन पानी में ही मिल जाता है। बारिश के पानी में इसमें बहुत न्यूट्रिशन होता है, तो इस समय कोई भी खाद देने की आवश्यकता नहीं होती है। ये वैसे ही इतनी हरे हरे हो जाएंगे, पूरी पत्तियां बहुत से पत्तियों से भर जाएगा पौधा, तो इनकी पत्तियों को काटते रहना पड़ेगा। लेकिन बारिश में बिल्कुल ना काटें, इनमें पानी नहीं लगना चाहिए काटने के बाद। अगर मौसम शुष्क है तब ही इनकी पत्तियों को काटें।
और ये देखिए, ये मैंने रिपोर्ट किया था, जो मैंने ऑनलाइन बुलाया था ये दो पौधे, तो इन्हें भी मैंने रिपोर्ट किया था, तो इनकी भी ग्रोथ अच्छी आ गई है। ये देखिए, कोई दिक्कत नहीं है। पर ये प्लास्टिक के पॉट में है और इसे मैंने शेडी एरिया में रख दिया था, तो ये देखिए इसकी, इसमें अभी नमी है, लेकिन इसमें धूप निकलते ही इसको जो है धूप में रखना भी ज़रूरी है। ये मैंने बारिश होने के बाद इसमें जब देखा कि इसमें जो है नमी बनी रहती है, तो मैंने इसे शेडी एरिया में रख दिया था, लेकिन वहाँ पर अभी इसमें जो है नमी बनी हुई है, तो मैं इसे धूप में रख दिया हूँ। यहाँ पर भी कुछ और प्लांट रखे हुए हैं और ये मैंने ऑनलाइन बुलाए थे और इन्हें मैंने बहुत ही छोटे-छोटे पॉट में लगाया है, तीन इंच चार इंच के पॉट में लगाया हुआ है। कुछ तो मैंने ऑनलाइन बुलवाया था पॉट, और कुछ मेरे पास में जो टूटे हुए डब्बे या कप में ऐसी चीज़ों में मैंने लगाया है। और इनके कोडेक्स भी अच्छे मोटे हो गए हैं, ये देख सकते हैं आप। ये देखिए, ये कोडेक्स बहुत अच्छे हो गए हैं और अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। ये इनका सॉइल मीडिया मैंने बहुत ही अच्छा बनाया है, बिल्कुल वेल ड्रेन है। और उसको मैंने कैसे बनाया है इसका भी मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप उसे देख सकते हैं। और कुछ पौधे यहाँ पर भी रखे हुए हैं, ये देखिए, ये भी सब ऑनलाइन बुलाया था मैंने, ऐसे आठ दस पौधे थे। तो ये देखिए, एक पौधा ये जो है डैमेज था, ये यहाँ पर ये, ये छेद था, इसमें आर पार दिखाई दे रहा था, किसी कारण से ये डैमेज आ गया था, तो ये ठीक हो गया है, ये देखिए। और ये इसकी भी ग्रोथ अच्छी हो गई है। और दोस्तों, इस मौसम में अभी कोई भी अडेनियम के पौधे की ripotting नहीं करनी चाहिए, लेकिन अगर आपका पौधा नीचे से गलने लगा है, अगर आपको ऐसा लग रहा है, तो उसे दो तीन दिन उसे निकाल कर हवा में छोड़ दें, उसको सूखने दें और सूखने के बाद में फिर इसको रिपोर्ट करें। बारिश के मौसम में इनमें फ्लावर तो कम ही आएंगे या नहीं आएंगे, लेकिन ग्रोथ अच्छी होगी, इसलिए आप ग्रोथ पर ध्यान दें। और कोडेक्स मोटा अच्छा होता है इस समय, तो कोडेक्स पर ध्यान दें, फूल लेने की बिल्कुल ना सोचें। ये सारे गमले मेरे बाउंड्री वाल के ऊपर रखे थे, मैंने अभी इन्हें नीचे रख दिया है क्योंकि हवा और तूफान बहुत तेज़ आ रहा था और मेरे दो तीन गमले ऐसे ही टूट चुके हैं। बारिश में अक्सर ऐसा होता है, गमले अधिकतर टूट जाते हैं, तो इन्हें बचाने के लिए हमें ऐसे नीचे रख देना चाहिए, लेकिन खुली जगह में रखना चाहिए। मैंने इन्हें बिल्कुल खुली जगह में रखा हुआ है। और दोस्तों, एक बात का विशेष ध्यान रखें कि आप यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियोस देखते हैं, मैं भी देखता हूँ, लेकिन हमें कई तरह के उपदेश मिलते हैं और कई तरह तरह के ज्ञान मिलते हैं, लेकिन सभी के अनुभव अलग-अलग रहते हैं। मुझे ऐसा समझ में आया। तो आप एक पौधे पर जो रिसर्च करें उसको देखें और उसके बाद में फिर किसी भी चीज़ का आप उपयोग करते हैं, किसी रासायनिक चीज़ का उपयोग करते हैं, किसी खाद का उपयोग करते हैं, या कोई भी अगर नया चीज़ आप करना चाहते हैं तो पहले एक पौधे पर करें, फिर उसको दूसरे अन्य पौधों पर उपयोग करें।
क्योंकि अडेनियम से संबंधित बातें जो रहती हैं हर जगह के लिए अलग-अलग होती हैं। कहीं मौसम अच्छा रहता है, कहीं पर बहुत ठंड पड़ती है, तो कहीं ज़्यादा नमी रहती है और कहीं ज़्यादा गर्मी पड़ती है। तो ये आप एक वीडियो से ना समझ नहीं समझ पाएंगे, इसलिए आप अपने हिसाब से देखिए कि आपके यहाँ का वेदर कैसा है और उस हिसाब से काम कीजिए। और ये देखिए, मैंने सभी गमलों की पत्तियों को काट दिया है और अब ये बिल्कुल एकदम पत्ती रहित हो गए हैं। जो ऊपर की जो पत्तियां आ रही थीं, जो नई नई पत्तियां आ रही हैं, मैंने उन्हें छोड़ दिया है। कुछ पत्तियों को, दो दो चार चार पत्तियों को छोड़ दिया है। एकदम पूरी नहीं काटना चाहिए क्योंकि ये इन्हीं से भोजन बनाते हैं। और दोस्तों, जब भी मौका मिलता है, बारिश थमी हो या शुष्क मौसम रहे, उस समय आप फंगिसाइड का प्रयोग ज़रूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ज़रूर कर लीजिए, ताकि आपको मेरे जो वीडियो आने वाले हैं उनका नोटिफिकेशन जल्द ही मिल जाए। पौधों के साथ साथ अपना भी ध्यान रखें। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।